Hello everyone, this is your Roshan भैया। सो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम 2025 में होने वाले क्लास टेंथ बोर्ड परीक्षा के लिए संस्कृत के बिल्कुल ऑफिशियल पेपर को देखने वाले हैं। इसके आंसर्स मैं तुम्हें करवाने वाला हूँ। यही क्वेश्चन तुम्हारे परीक्षा में आते हैं। अगर तुमने आज तक संस्कृत कभी भी नहीं पढ़ा होगा, लेकिन अगर इस सैम्पल क्वेश्चन पेपर को तुम तैयारी करके जाते हो तो गारंटीड तुम्हारे बोर्ड परीक्षा में 80 आउट ऑफ 80 नंबर भी आ जाएंगे, क्योंकि संस्कृत का पेपर बहुत ज़्यादा हार्ड तुम्हारा नहीं पूछा जाता है इन कंपैरिजन टू हिंदी। तो सबसे पहले अगर मैं तुम्हें संस्कृत के पेपर के पैटर्न के बारे में बताऊं तो तुम्हारा जो संस्कृत का पेपर रहेगा वो चार सेक्शंस में डिवाइड रहेगा, जिसमें से जो तुम्हारा खंड का रहेगा ना, ये अपठिता बोधनम क्वेश्चंस रहेंगे दस नंबर का, मतलब कि एक गद्यांश दिया हुआ रहेगा, दस मार्क्स का क्वेश्चन रहेंगे। दूसरा तुम्हारा रचना से रहेगा, फिर व्याकरण से रहेगा, फिर तुम्हारी पाठ्य पुस्तक से रहेगी। चलो आगे मैं तुमको इसका क्वेश्चन आंसर्स करवाता हूँ। तो सबसे पहले जैसे मैंने कहा कि एक गद्यांश दिया हुआ रहेगा, तो आ, संस्कृत में जो गद्यांश है उसको पूरा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। संस्कृत के गद्यांश के क्वेश्चन के आंसर्स तुमको बहुत ही ईजिली मिल जाता है। अगर मैं डायरेक्टली तुम्हें क्वेश्चन बताऊं तो ये तरीका भी है यार कि तुमको पूरा गद्यांश पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली जो क्वेश्चंस होगा उसके क्वेश्चंस को करना, फिर गद्यांश में पढ़ के खोजने की कोशिश करना, ईजिली तुम्हें आंसर्स मिल जाता है। अब जैसे अगर मैं इस क्वेश्चन के बताऊं तो एक पद में तुमको आंसर लिखना है, मतलब तुमको पूरा सेंटेंस नहीं लिखना है, ओनली वन वर्ड में तुमको आंसर लिखना है। क्वेश्चन दिया गया है कि केशाम जीवन घटना अन्येभ्यः शिक्षा प्रदा भवन्ति। इसका मतलब केशाम मतलब होता है किसके, किसके जीवन की घटनाएं दूसरों के लिए शिक्षाप्रद हैं, किसके जीवन की घटनाएं दूसरों के लिए शिक्षाप्रद हैं। तो इसका देखो आंसर तुमको ना, ये देखो सेंटेंस यहाँ पे दिया गया, तेषाम जीवन घटना अन्येभ्यः शिक्षाप्रद यहाँ पे भवंती दिया गया है, ठीक है। मतलब पूरा सेंटेंस तुम्हारा यहाँ से यहाँ तक क्वेश्चन का दिया हुआ है, बट यहाँ पे ये जो तेसाम है ना, तेसाम का मतलब क्या होता है, उनके, उनके जीवन की घटना। तो भाई ये किनके जीवन की घटना की बात की जा रही है, तो जब तुम यहाँ पे सेंटेंस को पढ़ोगे तो तुम्हारे पूर्वजों की जीवन की घटना के बारे में बात की जा रही है। तो इसमें आंसर होगा फर्स्ट वाला का पूर्वजानाम, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक का मतलब मैं थोड़ा समझा दे रहा हूँ। पूर्वजानाम मतलब अपने, यहाँ पे इसका मतलब दिया गया है कि अपने पूर्वजों को याद करने से हमें अद्भुत, विशिष्ट, महत्वपूर्ण और समाजोपयोगी एवं परोप परोपकारी कार्य करने की प्रेरणा मिलती है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे बोला गया है ना कि किन किनके जीवन किनके जीवन की घटनाएं दूसरों के लिए शिक्षाप्रद है, तो पूर्वजों की जीवन के लिए, पूर्वजों की जीवन की घटनाएं दूसरों के लिए शिक्षाप्रद है। ओके, तो पहला क्वेश्चन का आंसर तुमको समझ में आ गया होगा। सिंपली हम इसका आंसर क्या लिखेंगे, पूर्वजानाम लिख देंगे, ठीक है।
चलो आगे इसका हम सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकेंड क्या है कि केन केचन भूमिम इमाम अभूषयन। अब देखो इसका अगर तुम्हें हिंदी ट्रांसलेट करूँ तो इसका मतलब होता है कि कुछ लोगों ने इस भूमि को किससे सुशोभित किया है, कुछ लोगों ने इस भूमि को किससे सुशोभित किया है। तो इसका भी तुमको आंसर ना सेम टू सेम लाइन मिल जाएगा। देखो यहाँ पे ब्रह्म तेजसा केचन भूमिम इमाम आभूषण, तो इसका सिंपली जो तुम्हारा आंसर हो जाएगा ना ये ब्रह्म तेजसा हो जाएगा, ठीक है। यानी कि कुछ ने इस भूमि को ब्रह्मा के तेज से सुशोभित किया है, तो ब्रह्मा के तेज, ये आंसर तुम्हारा होगा। ओके, तो सिंपली हम क्या करेंगे, इसका आंसर जो है ब्रह्म तेजसा लिख देंगे। ओके, थर्ड क्वेश्चन है कि पूर्वजानाम संस्मरणम क्या कर्तव्यमेव। तो इसका भी देखो यहाँ पर तुमको मिलेगा पूर्वजानाम संस्मरणम अस्माभि कर्तव्यमेव, ठीक है, यहाँ पे है ना अस्माभि कर्तव्यमेव, तो पूरा सेंटेंस देखो यहाँ से यहाँ तक तुमको मिल जा रहा है। तो वन वर्ड में आंसर लिखना था तो हम क्या लिख देंगे, अस्माभि, यही लिख देंगे। पूर्ण वाक्य में क्वेश्चन आंसर है, इसका सॉल्यूशन थोड़ा सा करवाता हूँ। सो, पहला क्वेश्चन दिया गया है कि भारत भूमिया प्रतिपदम काफी प्रतिध्वनियते। क्वेश्चन है कि भारत की भूमि का प्रतिरूप क्या प्रतिध्वनित होता है। तो देखो इसका आंसर भी तुमको यहाँ पे बहुत ही इजीली मिल जा रहा है कि भारत भूमिया प्रतिपदम श्रेष्ठ नरनानिराम जीवन गाथा भी प्रतिध्वनियते। तो इसका आंसर सिंपली हम यहाँ से यहाँ तक लिख देंगे, ठीक है। मतलब कि भारत की भूमि का पग पग महानतम नर नारियों की जीवन गाथाओं से गूंजता है, इसका मतलब ये हो गया, ठीक है। तो इसका आंसर हम वही चीज़ लिख देंगे जो मैंने तुमको दिखाया था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि पूर्वजानाम संस्मरणम अस्मान् कीदृशम कार्यम कर्तुम प्रोत्साहयति, यानी हमारे हमारे पूर्वजों का स्मरण हमें किस प्रकार के कार्य के लिए प्रोत्साहित करता है। हमारे पूर्वजों का स्मरण हमें किस प्रकार के कार्य के लिए प्रोत्साहित करता है। तो देखो यहाँ पे तुमको फर्स्ट लाइन में इसका आंसर दिया हुआ है, ठीक है, फर्स्ट लाइन में इसका आंसर दिया हुआ है। एंड इसका हमने तुमको हिंदी ट्रांसलेशन भी बताया हुआ था कि अपने पूर्वजों को याद करने से हमें क्या-क्या मिलता है। तो हमें अद्भुत, विशिष्ट, महत्वपूर्ण, समाजोपयोगी एवं परोपकारी कार्य करने की प्रेरणा मिलती है। तो बस यही वाला चीज़ हम लोग लिख देंगे। कोई क्वेश्चन था कि क्वेश्चन था क्या था कि हमारे पूर्वजों का स्मरण किस प्रकार के कार्यों के लिए प्रोत्साहित करता है, तो इन कार्यों के लिए प्रोत्साहित करता है, यही सब आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट वाला का आंसर मैंने तुम्हें बताया था, सेकंड वाला का आंसर जो लाइन अभी मैंने तुमको दिखाया सेम वही लाइन तुम इस प्रकार से आंसर में लिख दोगे। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन तुम्हारा दिया गया है कि भारत भूमे धर्मम संस्कृतिम जना जनताश्च के समर्थयन, मतलब भारत के धर्म की संस्कृति और लोगों की रक्षा किसने की।
तो इसका भी आंसर तुमको बहुत ही मिल जाएगा कि अपरे च केचन वीरा छात्रेन ओजसा च भारत भूमि धर्मम संस्कृतिम धर्मार्थश्च समर्चयन। इसका मतलब यहाँ पर दिया गया है कि जो भारत के वीर लोग थे, तो भारत के वीर लोगों ने अपनी क्षत्रिय शक्ति से भारत भूमि के धर्म, संस्कृति और लोगों की रक्षा करी। तो बस यही आंसर तुम्हारा यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। तो थर्ड वाला का आंसर तुम कुछ इस प्रकार से लिख सकते हो। सेम लाइन तुमको उठाकर लिख देना है, तुमको बहुत ही ईजिली पैसेज से मिल जाता है। एक क्वेश्चन इसमें यह भी दिया गया था जिसमें तुमको अनुच्छेद के अनुसार यानी कि जो गद्यांश दिया हुआ है उसके अनुसार तुम्हें एक शीर्षक लिखना है। तो भाई ये बहुत ही आसान है, अगर तुम पढ़ते हो ना, इस गद्यांश को पढ़ते हो तो तुमको एक दो लाइन से ही ये समझ में आने लगेगा कि ये जो गद्यांश है ये तुम्हारे पूर्वजों को लेकर गद्यांश दिया हुआ है। तो सिंपली इसका अगर हमें आंसर लिखना रहेगा, अगर हमें कोई एक शीर्षक लिखना रहेगा तो हम पूर्वजाह लिख सकते हैं, पूर्व संस्मरणानि भी लिख सकते हैं या पूर्वजानम भी लिख सकते हैं। तुम्हारा सारा ये सही हो जाएगा। ठीक है, तो शीर्षक ये हो गया। चलो इसके बाद हम आगे के यहाँ क्वेश्चन को देख रहे हैं। अब यहाँ पे कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए हुए हैं, इसको भी यहाँ पे समझ लो। पहला क्वेश्चन है कि ते एव भविष्यति काले जने संस्मर्यन्ते अत्र किम क्रियापदम। यहाँ से जो तुमको क्रियापद है वो तुमको छांटना है। क्रिया मतलब समझ ही रहे हो, वर्ब यानी कि एक्शन वर्ड। अब इसमें एक्शन वर्ड कौन सा है, तो अगर हम ऑप्शन ले भविष्यति, भविष्यति या भविष्य की बात की जा रही है, इसमें कोई, ये तो काल के बारे में बता रहा है ना कि ये कोई क्रिया है। काले ये भी कोई क्रिया है नहीं, जने मतलब व्यक्तियों को बोला जाता है, ये भी क्रिया नहीं होता है। तो ऑब्वियसली संस्मरणीयते का मतलब क्या होता है, याद करना। तो ऑब्वियसली इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ग। ठीक है, इसका सेकेंड क्वेश्चन है कि उक्त उक्त इति विशेषण पदस्य विशेष्य पदम किम। तो उक्त का तुमको यहाँ पर विशेष्य पद लिखना है। तो देखो यहाँ पे तुमको इसका आंसर मिलेगा ते उक्त मार्गे, तो मार्ग, तो इसका जो विशेष्य पद उक्त का होगा वो क्या होगा, मार्ग होगा। तो इसका जो आंसर तुम लिखोगे ये ऑप्शन का तुम्हारा इसमें, इसमें ग था सही, इसमें तुम्हारा क वाला सही हो जाएगा, मार्ग। ठीक है, इसका थर्ड क्वेश्चन तुम्हारा दिया गया है कि धराम, धराम मतलब क्या होता है, धरती। धरती का तुमको पर्यायवाची शब्द गद्यांश के अनुसार लिखने के लिए बोला गया है। धरती का पर्यायवाची शब्द, तो देखो धरती का, धरती को हम लोग क्या बोलते हैं, धनिया, धनिया बोलते हैं, नहीं, धरती को हम क्या बोलते हैं, भूमि बोलते हैं। भूमि को ही धरती बोला जाता है नहीं, या भूमि में इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, सो इसका राइट आंसर ख हो जाएगा। ओके, फिर अगला क्वेश्चन है अज्ञानेन। अज्ञानेन का तुमको विलोम शब्द लिखना है, ठीक है, विलोम शब्द, अज्ञानेन का विलोम शब्द। तो अज्ञानेन का क्या हो जाएगा, ज्ञानेन हो जाएगा। यहाँ सिंपली इसका आंसर है, अज्ञानेन का ज्ञानेन, अज्ञानी का क्या हो गया, ज्ञानी होगा, सिंपल सी बात है। तो ये हमने सारे क्वेश्चन तुम्हारा गद्यांश वाला से करवा दिया है एंड यहाँ से टेन मार्क्स तुम इजीली सिक्योर कर सकते हो, एक भी नंबर तुम्हारा यहाँ से नहीं कटेगा, ठीक है। ये बहुत ही इजी सा क्वेश्चन रहता है, सारे क्वेश्चन तुम्हें गद्यांश से मिल जाते हैं। ओके, चलो आगे के वीडियोस में मैं ना तुम्हें ये खंड ख के जो रचना कार्य के क्वेश्चन आंसर से इसको समझाने वाला हूँ, तो यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। पूरा सैम्पल क्वेश्चन पेपर जो तुमको मिला हुआ है ये मैं तुमको पूरा का पूरा समझाने वाला, इसके सारे आंसर्स को अच्छे से समझाऊंगा, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लेना। मिलते हैं दूसरे वीडियोज़ में। Thank you, bye bye.